देखिए, जैसे आपको पता है कि कलकत्ता का जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ का जो प्राण केंद्र है, ब्रिगेड परेड ग्राउंड जिसे बोलता है, बोला जाता है, उस पे एक लाख से भी लो, ज़्यादा लोगों का सामूहिक गीता पाठ का एक कार्यक्रम एक लाख गीता पाठ कमेटी ने लिया है। इस विषय पे ही हम आज माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी से मिलकर उन्हें न्योता दिया इस अनुष्ठान में उपस्थित होने का, और प्रधानमंत्री जी ने उसे तत्क्षणात् उसको स्वीकार किया और उन्होंने आश्वासन दिया है कि 24 दिसंबर को वो कलकत्ता के ब्रिगेड परेड ग्राउंड में उपस्थित रहेंगे और वहाँ पे जो गीता पाठ कार्यक्रम होगा उसमें वो शिरकत करेंगे।
जी, इसको बांग्ला।
প্রধানমন্ত্রীর কাছে আমরা মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর কাছে গেছিলাম এক লক্ষ গীতা পাঠ কমিটির পক্ষ থেকে। আপনারা জানেন যে কলকাতার ব্রিগেড প্যারেড গ্রাউন্ডে চব্বিশে ডিসেম্বর এক লক্ষর বেশি মানুষ একসাথে গীতা পাঠের অনুষ্ঠান করবে। সেই অনুষ্ঠানে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীকে নিমন্ত্রণ করার জন্য সেই কমিটির পক্ষ থেকে তারা গেছিলেন এবং আমিও সঙ্গে ছিলাম, তাদের সঙ্গে ছিলাম। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছেন যে চব্বিশে ডিসেম্বর উনি থাকবেন এবং সেই গীতা পাঠের অনুষ্ঠানে অংশগ্রহণ করবেন।
अरविंद केजरीवाल आज दिल्ली में अपने पार्टी वर्कर्स को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि हम देश की सबसे तीसरी बड़ी पार्टी हैं, हमारी दो राज्यों में सरकार है, आने वाले समय में हम बीजेपी और कांग्रेस को दोनों को पीछे छोड़ देंगे।
देखिए, मुंगेरी लाल के हसीन सपने तो सपने तो होते हैं। अब सपने वो आप ये तय नहीं कि सपने तो देखने चाह देखना चाहते देख सकते हैं, लेकिन आगे आने वाले समय में सपना यानी मुंगेरी लाल के हसीन जो सपने हैं वो जेल के अंदर देखेंगे कि बाहर देखेंगे वो अलग बात है। तो पहले नेता जेल के अंदर बाहर रहे इसके इसके बारे में उनको सोचना चाहिए। जो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर थे वो तो अंदर चले गए, अब चीफ मिनिस्टर बुल को बुलावा आ रहा है तो कब तक बाहर रहेंगे, यही सबसे बड़ा डाउट है। पार्टी रहेगी कि नहीं रहेगी ये सबसे बड़ी डाउट है। तो पार्टी रहेगी तब ना जाके थर्ड फर्स्ट सेकंड कुछ बनेगी। पार्टी की पार्टी अगर नहीं रहा, नेता ही जेल के अंदर चले गए तो कहाँ से क्या होगा।